हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Oppo A3 Pro 5G phone में आप लोग back button को कैसे लगा सकते हो। अगर आपके पास एक Oppo A3 Pro 5G phone है और इस फ़ोन में जो है आपको back button को लगाना है, अगर आपके फ़ोन में बैक करने के लिए कोई वर्चुअल बटन नहीं है गाइस, तो आपको जो यहाँ पर गेस्चर को यूज़ करके बैक करना पड़ा है, ऐसे साइड में से स्वाइप वगैरह करके। तो कैसे आप लोग अपने इस फ़ोन में back button को लगा सकते हो गाइस। बहुत सारे फ़ोनों में आपने देखा होगा कि नीचे यहाँ पर तीन बटन होते हैं गाइस, बैक करने के लिए, होम स्क्रीन में जाने के लिए और रीसेंट ऐप को देखने के लिए। तो कैसे आप लोग अपने इस फ़ोन में भी जो है back button को लगा सकते हो गाइस बिना किसी एप्लीकेशन वगैरह को डाउनलोड किए। तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा गाइस आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। back button को लगाने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस कन्वीनियंस टूल्स का। तो इस कन्वीनियंस टूल्स के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही नेविगेशन का ऑप्शन मिलेगा, तो इस नेविगेशन के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही यहाँ पर आपको ऑप्शंस मिलेंगे गाइस बटन्स का, देख सकते हैं। तो अगर आपको back button को लगाना है तो आपको इस बटन्स के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके फ़ोन में बटन आ जाएंगे, देख सकते हैं ये होम स्क्रीन बटन बीच वाला, और लेफ्ट साइड में जो है ये है रीसेंट ऐप को देखने के लिए, और ये लेफ्ट राइट साइड में जो ये back button है। और अगर आपको back button को उल्टा कर देना, अगर राइट साइड में back button है लेकिन आपको लेफ्ट साइड में लाना है तो यहाँ पर दो ऑप्शन है, कहाँ कहीं पर भी जो आप लोग अपने back button को सेट कर सकते हो। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Oppo A3 Pro 5G phone में आप लोग back button को लगा सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।